जे बुद्र देव बगवार हम आज सभी को बुद्धवार की कथा सुनाते हैं हम आज सभी को बुद्धवार की कथा सुनाते हैं श्री बुद्ध देव के चरणों में हम शीश जुकाते हैं बुद्धवार व्रत करने से मनवानचित फल पाते हैं श्री बुद्ध देव के चरणों में हम शीश जुकाते हैं जै बुद्ध देव भगवार करो भक्तों का कल्यार एक व्यक्ति पत्नी को लाने जा पहुचा ससुरार जाते हैं पत्नी ने पूछा पती देव से हाई पती बोला मैं ठीक हो तुम भी अपना बतलाओ पत्नी बोली कुशल हो किस कारण आई समझाओ पती बोला तुझे लेने आया लेकर जाऊंगा तेरे पिता से कहके तुझे को विदा कराऊंगा पत्नी से बाते कर कुछ दिन पती ने किया वेश्राब ससुर से बोला ससुर जी मैं जाऊंगा अपने ग्राब ससुर बोला बुधवार के दिन कहीं न जाते हैं श्री बुथ देव के चरणों में हम शीष जुकाते हैं जै बुध देव भगवान कर भगतों का कल्यान आज के दिन कहीं नहीं जाते सबने समझाया लेकिन हट धर्मी न माना जिद पे अड़ाया नए जमाने का मैं हूं नहीं मानता हूं बुधवार आप सभी क्यों मुझसे बाते करते हैं बेकार दूर कीजिए मन के भ्रम को आज मैं जाऊंगा विदा कराकर पत्नी को मैं खुशी बनाऊंगा ऐसो कहके उस व्यक्ती ने सबको विवश किया चल दिया है अपने घर को पत्नी को संग लिया राह में कैसी घटना घटी आगे बतलाते हैं राह में कैसी घटना घटी आगे बतलाते हैं श्री बुद्ध देव के चरणों में हम शीष जुकाते हैं जै बुद्ध देव भगवान कर भक्तों का कल्यान राह में उसकी पत्नी को लगी बड़ी जोर की प्यास नजर ना आए पानी कहीं भी देखके हुई उदास अपने पती से बोली स्वामी लगी जोर की प्यास प्यास के मारे गला सुख रहा होता नहीं बरदास पानी लेकर आऊंगा मुझ पे रखो विश्वास इतना कहके पती जब पहुचा है कुए के पास चकित हो गया पती देखके पानी जब लाया हम शक्ल को पास में अपनी पतनी के पाया देखके ऐसी घटना होश उसके उड़ जाते हैं श्री बुद्ध देव के चरणों में हम शीश झुकाते हैं जै बुद्ध देव भगवान कर भकतों का कल्यान रत पे बैठा व्यक्ती बोला ये पत्नी है मेरी घूर घूर के क्या देख रहे क्या लगती तेरी मेरी पत्नी के पास में बैठा उल्टा करे सवाल मैं कहता हूँ अभी उतर जारत से तू ततकार व्यक्ती बोला बहर उपिये इसे प्याह के मैं लाया मेरा रूप बना के बोलो कहां से तू आया मेरी पत्नी को अपना बोला तो बच नहीं पाएगा अगर जो मुझे को आया गुस्सा जान गवाएगा मेरी पत्नी है ऐसा कहके दोनों टकराते है शीबुत देव के चरणों में हम शीष जुकाते है शीबुत देव के चरणों में हम शीष चुकाते है जै बुत देव भगवान करो भक्तों का कल्यान जै बुत देव भगवान करो भक्तों का कल्यान दोनों को देख जगरता सिपाही जा पहुचे है पास जाके सिपाही ने पकड़ लिये है उन दोनों के हाथ पत्नी से बोले सिपाही बताओ तेरा पती है कौन दोनों लगते थे एक जैसे पत्नी खड़ी थी मौन मौन तोड़ा पत्नी बोली मैं कैसे बतनाओ दोनों ही एक जैसे है कुछ समझ नहीं पाओ किसको छोड़ों किसे अपनाओं मुझे नहीं है ग्यान बुथ देव से बोली पत्नी रक्षा करो भगवाई अकाश वानी हुई अंबर से सब डर जाते हैं शी बुथ देव के चरणों में हम शीष जुकाते हैं जै बुथ देव भगवाई करो भग्तों का कल्यान अकाश वानी दी सुनाई दिल है आज बुथ वान आज के दिन नहीं आत्रा करते लेकर के परिवार लेकिन तेरी जिद के आगे मान गई सबहार तुने बात किसी की नमानी लेकर चला परिवार तेरी जिद को देख के क्रोधित हुए बुध भगवाई तेरी समस्या का बुध देव ही कर सकते समाधान बुथ देव से करो प्रार्थ न शमा मांगो सिरनाई इसके सिवा तेरे पास नहीं है दूजा कोई उपाई बुध देव ही सभी लोगों की बिगड़ी बनाते हैं शीबुध देव के चरणों में हम शीष जुकाते हैं जै बुध देव भगवान कर भक्तों का कल्यान बुध देव भगवान कर भक्तों का कल्यान बुध देव से मांगी माफि पती ने लगा कर ध्यान बुध ही थे हम शक्ल रोप में हो गए अंतर ध्यान अपने पत्नी को संग लेकर पती घर को आया बुध वार व्रत के सामगरी बाजार से लाया नियम पूर्वक पती पत्नी व्रत करने लगे बुध देव के क्रिपा से खुश हो गया सारा परिवार सभी सुखों को पाया उन्हों नी व्रत करके बुध वार गुध वार को गुध देव की गुझे जै जै कार संजै लिखे कथा को हम गा करके सुनाते हैं श्री बुध देव के चरणों में हम शीष जुकाते हैं जै बुध देव भगवान कर भगतों का कल्यान जै बुध देव भगवान कर भगतों का कल्यान